आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज इन खबर और मैं हूं विष्णु शर्मा। 2019 की सीटों के नतीजे आने शुरू हो गए हैं। इनमें से हम बात करेंगे Sonipat की सीट की। एनसीआर की सबसे हॉट सीट बन गई Sonipat और उसकी वजह भूपेंद्र हुड्डा जो चीफ मिनिस्टर रहे हरियाणा के, वो खुद मैदान में उतर गए Sonipat से। और उसके बाद 35 साल से देवीलाल के परिवार का कोई व्यक्ति वहां चुनाव नहीं लड़ रहा था। एक बार देवीलाल जीते थे, दो बार लड़ चुके थे वहां से। उनके प्रपौत्र दिग्विजय सिंह चौटाला वहां से चुनाव में उतरे। तो ऐसे में दो बड़े जाट उम्मीदवार, उसके बाद इनेलो का एक उम्मीदवार और वहां पर भाजपा के रमेश चंद्र कौशिक खड़े हुए 2014 में और उन्होंने कैसे इन दिग्गज जाट उम्मीदवारों को मात दी। तो कैसे रमेश चंद्र कौशिक जो बीजेपी के हैं उन्होंने मात दी, भूपेंद्र हुड्डा हैं। और मैं आपको बताऊं जो तीन उम्मीदवार रमेश चंद्र कौशिक, दिग्विजय सिंह चौटाला और भूपेंद्र हुड्डा। Sonipat का अपने आप में कई रिकॉर्ड है। केवल दो बार वहां ब्राह्मण जीते, एक अरविंद शर्मा निर्दलीय तो दूसरे रमेश चंद्र कौशिक जो मोदी लहर में 2014 में वहां से जीते थे बीजेपी से। नहीं तो वहां हमेशा जाट उम्मीदवार जीतता रहा है और कभी कोई महिला उम्मीदवार वहां से जीती नहीं। रोहतक की एक तहसील हुआ करती थी कभी, और रोहतक का जब पुराना रोहतक उसके साथ जुड़ता था तब वहां से सांसद रहे थे इनके पिता रणवीर हुड्डा। तो ऐसे में ये मुकाबला काफी दिलचस्प हुआ। मैं आपको दिखाता हूं कि कितना करीबी ये मुकाबला गया है। Sonipat से रमेश चंद्र कौशिक दोबारा जीत गए और भूपेंद्र हुड्डा जैसे दिग्गज को हरा के चौटाला यहाँ तीसरे नंबर पर खिसक गए और ऐसे 1,64,864 वोटों से हराया। ये छोटी जीत नहीं है कि आप सीएम रह चुके आदमी को, इतने बड़े नेता को हराते हैं। और रमेश चंद्र कौशिक का कोई कद नहीं है भारतीय राजनीति में, उसके बावजूद उन्होंने हराया। और मैं आपको बता दूं, रमेश चंद्र पिछली बार जब खड़े हुए तो केवल 77,414 वोटों से जीते। तो क्या ये मोदी की एक तरह से सुनामी है या भूपेंद्र हुड्डा के खिलाफ ये मैंडेट है? ये थोड़ा और डिटेल से जाते हैं, मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे इस सीट पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो खड़े हुए थे उनको टोटल वोट मिले 4,22,800 वोट, 37% के करीब वोट मिले। जबकि रमेश चंद्र कौशिक को बीजेपी से 5,87,664 मिले, यानी 52% अकेले जो हिस्सा था आधे से ज्यादा वो बीजेपी के रमेश चंद्र कौशिक के हिस्से में आया। जबकि दिग्विजय सिंह चौटाला को कुल जमा 51,162 वोट मिला, यानी इतना देवीलाल के परिवार का जो जननायक जनता पार्टी, इनको आपका सपोर्ट भी हासिल था, गठबंधन था, ये इनको केवल 4.53% वोट मिला। ये बड़ी जीत है क्योंकि यहाँ पे इनेलो भी था, इनेलो को 1% वोट भी नहीं मिला, 10,000 टोटल वोट नहीं मिला। तो ये रमेश चंद्र कौशिक कहते हैं कि कई कोई ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके बारे में कोई सोचता नहीं कि इतना बड़ा कमाल करेंगे, लेकिन रमेश चंद्र कौशिक ने वाकई कमाल कर दिया। और मैं कहूंगा कि दिल्ली एनसीआर की जो सबसे हॉट सीट Sonipat को उन्होंने ऐसे एक तरफा जीता है, दो बड़े दिग्गज परिवारों के मुखियाओं के होने के बावजूद ये बड़ी जीत है। बाकी बड़ी सीटों के नतीजे जानने के लिए देखते रहिए न्यूज़, सब्सक्राइब करें इन खबर। Thank you, नमस्कार।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।